सब्सक्राइब किजिए निगा निट्स को और बेल आइकोन को दबागर दुनिया वरक की ताज़ा खबरे अपाईए सबसे तेज होनहार गेंदबाज जो के बारे मैं बात करेंगे तो चलिए शुरू करते हैं एक अजित अगरकर तेज गेंद बाज अजित अगरकर ने लंबे समय तक भारतिय टीम से क्रिकेट खेला है करियर की शुरूआत में घातक की और कर गेंद फिंकने वाले अगरकर ने वन डी क्रिकेट के 190 मैचों में 228 विकेट लिए हैं अगरकर ने करियर की शुरूआत में साल 2001 में 146 किमी प्रति घंटे की गती से गेंद फिंकी थी दो मुहमद श्रमी सटी क्लाइन लेंध के साथ स्विंग गेंद फिंकने में माहिर मुहमद श्रमी मौजूदा भारतिय टीम में वेह सभी फॉर्मेट में अपनी गेंद बाजी का लोहा मनवा चुके हैं शमी की ओसत गती 135 किमी प्रति घंटे से उपर की होती है लेकिन उन्होंने अपने करियर की सबसे तेज गेंद 146 किमी प्रति घंटे की रफ्तार से फिंकी हैं तीन जहीर खान, भारत के सबसे सफल तेज गेंद बाजों में से एक जहीर खान तेज इन सुइंग यौर कार के साथ नकल गेंद फिंकने में माहर थे स्पीड की बात करें तो जहीर अमुवन 140 की गती से गेंद फिंक लेते थे लेकिन उनके करियर की सबसे तेज गेंद 146 की मीटरति घंटे की रफ्तार की करीब थी चार आरपी, सिंग, टीम इंडिया के पूल तेज गेंद बाज रोदर प्रताब, सिंग का 2007 T20 वर्ल कप में भारत को विश्व चैंपियन बनाने में इस गेंद बाज का अहम योगदान रहा था आरपी, सिंग, ने, ऑस्टेलिया सीरीज के दावरान सबसे टेज 147 की मीटरति घंटे की गती से गेंद फिंग की थी पाच एस श्री संथ, विदेशी पिचों पर भारत की ओर से बेहज सफल गेंद बाज एस श्री संथ रिस्थ मूवमेंट के साथ बेवतरी नौट स्विंग फिंग दे थे श्री संथ का करियर भले ही जल्द समाप्त हो गया लेकिन अपने 27 टेस्थ मैच में 87 विकेट लेने वाले श्री संथ 149 की दोट मी घंटे की रफ्तार से गेंद फिंग चुके हैं किलोमीटर प्रती घंटा की गती से गेंद फिंग की थी साथ इशांत शर्मा साल 2008 में ऑस्टेलिया दावरे पर गए भारतिय क्रिकेट टीम के लिए इशांत शर्मा पूरे दावरे पर ऑस्टेलिया आई बल्ले बाजों पर कहर बंद कर तूटे और लगातार विकेट लेकर भारतिय टीम को सफलता दिलाते रहे एडिलेड टेस्ट में इशांत ने अपने करियर की सबसे तेज गेंद 152.6 किलोमीटर प्रती घंटा से फिंग की थी आठ उमेश यादव तेज गेंद बाज उमेश यादव मजबूत कंदों के साथ तेजी से गेंद फिंगने की काबिलियत रखते हैं औस्टेलिया में खेली गए ट्राइ सीरीज में उमेश ने श्री लंका के खिलाफ 152.5 किलोमीटर प्रती घंटा की रफतार से गेंद फिं भारत के लिए सबसे पहले 300 विकेट लेने का कारणामा करने वाले पूरू गेंद बाज जवागल श्रीनात ने 1999 विश्वकव के दावरान पाकिस्तान के खिलाफ 154.5 किलोमीटर प्रती घंटा की रफतार गेंद फिंग की थी साल 2003 में श्रीनात ने 15 श्री क्रिकेट से अलविदा ले लिया था दोस्तों आपकी इस बारे में क्या राए है हमें कमेंट करके जरूर बताएं आपको ये विदियो पसंद आया तो शेयर और लाइक कमेंट करेए और ऐसे ही धमाकेदार खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भूले